हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल IR Study में। दोस्तों मेरा नाम है इमरान। दोस्तों इस वीडियो में हम profit and loss के पार्ट टू को सॉल्व करेंगे, जिसमें हम जब कोई वस्तु दो बार बेची जाती है उन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यह आसान प्रश्न ही होते हैं, तो इन क्वेश्चन को हम बेस्ट मेथड से आसान तरीके से शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व करेंगे, जिनका आंसर हम कुछ ही सेकंड्स में निकालेंगे। इससे पहले हमने पार्ट वन में साधारण क्वेश्चन को सॉल्व किया था, तो आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी तो आप उसको भी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। एवं परसेंटेज और एवरेज के क्वेश्चन को भी हमने एस डी यादव की बुक से टाइप वाइज सॉल्व किया है और आप उनको भी देख सकते हैं। नया चैनल है, इसलिए चैनल को भी प्लीज़ सपोर्ट करें और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें क्या दिया गया है। क्वेश्चन दिया गया है कि एक रुपये में नौ वस्तु बेचकर एक व्यक्ति को चार परसेंट की हानि होती है, तदनुसार उसे चालीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए एक रुपये में कितनी वस्तु को बेचना होगा, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया। तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चन जब भी रुपये और मात्रा वाले क्वेश्चन आते हैं तो हमें इसमें एक चीज़ ध्यान रखनी होती है। तो ऊपर तो हम लिखते हैं रुपये, यानी कि कितने रुपए दिए गए हैं, और नीचे हम लिखते हैं मात्रा, और यहाँ पर गुणा में चलता है, जो लाभ दिया हो तो लाभ लिखेंगे हम और हानि दी गई हो तो हानि लिखेंगे हम। यानी कि इसमें ऊपर तो लाभ आता है और नीचे हानि आती है। आप इस तरीके से भी इसको कह सकते हैं। जो लाभ दिया है तो उसको हम ऊपर लिखेंगे और जो हानि दी गई है तो उसमें बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि कितने रुपए में कितनी मात्रा मिल रही है और इस पर कितना लाभ हमसे पूछा गया है और कितनी हानि दी गई है। बस यही इस क्वेश्चन में ध्यान, इन क्वेश्चन में ध्यान रखने वाली बात है। लाभ हो या हानि हो वो हमेशा क्रय मूल्य पर होता है, ये भी मैंने आपको बता दिया था। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। देखिए आसानी प्रश्न होता है ये इस तरीके का। यहाँ पर दिया गया है कि एक रुपये में हमें नौ वस्तु बेचने पर क्या हो रहा है, चार परसेंट की हानि होती है। तो चार परसेंट की अगर हानि होती है तो कितने रुपए बच रहे हैं अब उसको, हाँ, देखिए हानि हो या लाभ, हम किस, मान लीजिए जैसे यहाँ सौ रुपये है ये, इस पर हमें बीस परसेंट की हानि होती है तो हम इसको इस प्रकार से लिखते हैं बीस परसेंट की हानि बट्टे सौ। अगर हमें इस पर तीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना होता है तो हम लिखते हैं इसको एक सौ तीस बट्टे सौ। तो ठीक इसी प्रकार से हम इन क्वेश्चन में भी करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जब हमसे कहा गया है कि चार परसेंट की हानि हुई, इसका मतलब चार परसेंट की हानि होने के बाद छियानवे परसेंट की वैल्यू हमें दी गई है। अब हमें क्या करना है, इस पर चवालीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना है। तो यहाँ हम लिखते हैं एक सौ चवालीस। इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर एक बट्टे नौ लिखा हुआ है। अगर हमें छियानवे चार परसेंट की हानि हुई तो छियानवे की वैल्यू हमें दी गई है, ये सौ में से छियानवे की वैल्यू हमें दी गई है। इसके बाद हमें चवालीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना है, एक सौ चवालीस बट्टे सौ। तो यहाँ पर क्या करा हमने, देखिए सौ से सौ कट जाएगा, वापस से ही एक बट्टे नौ इंटू में एक सौ चवालीस बट्टे में नाइन्टी सिक्स बन जाएगा। तो यहाँ पर हमने सौ से सौ पहले ही काट दिया, तो इसलिए हम इसको शॉर्ट मेथड में पहले ही लिख लेते हैं।
अगर पूरा लिखेंगे तो आपको सौ बाद में भी ये काटना पड़ेगा, तो इससे हम इसको पहले ही काट देते हैं। तो बस इतने ही वैल्यू को आपको लिखना है और बाद में आपको इसमें क्या करना है, काटा केटी कर लेनी है, आंसर आपका आ जाएगा। बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चवालीस, तो ये हो जाएगा बारह अट्ठे छियानवे, चार से हम इसको काटेंगे चार तिया बारह, ये हो जाएगा चार दूना आठ, तीन से जब हम इसको काटेंगे तीन तिया नौ, तो ऊपर तो देखा बचा एक, ऊपर एक बचा और नीचे तीन की गुणा दो से करेंगे हम तो छः। तो ऊपर क्या माना था हमने, रुपये, ये रुपये है और नीचे है मात्रा। तो देखिए एक रुपये में जब हम छः वस्तुओं को बेचेंगे तो हमें क्या होगा, यानी उस व्यक्ति को चवालीस परसेंट का लाभ होगा। तो ऑप्शन डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बस आपको तो इतनी चीज़ ध्यान में रखनी है, जो भी रुपए दिए हो और जितनी भी मात्रा दी हो उसको बटे में लिख देंगे और लाभ जितना पूछा है उसको ऊपर और हानि जितनी दी गई है उसको नीचे लिख देंगे। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए सारे के सारे क्वेश्चन ये आसानी है, तो हम इसको आसानी से जल्दी से जल्दी सॉल्व करेंगे। आगे क्वेश्चन में कहा गया कि बारह संतरे साठ रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को पच्चीस परसेंट की हानि होती है। रुपए तो हम लिखते हैं ऊपर, तो देखिए यहाँ साठ रुपये दिए गए हैं और नीचे कितने दिए गए संतरे, बारह, यानी कि मात्रा क्या है बारह। साठ रुपये में जब वो बारह संतरे बेचता है तो उसको पच्चीस परसेंट की हानि होती है। इसका मतलब पचहत्तर परसेंट की वैल्यू हमें दी गई है और पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त हमें करना है, यानी कि सौ रुपये में वो कितने संतरे बेचेगा कि उसको पच्चीस परसेंट का लाभ हो। तो पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए हम यहाँ पच्चीस लिख देंगे। बस इतने ही वैल्यू को आपको पुट करना है और आंसर आपका काटा कुटी करके आ जाएगा। पच्चीस से हम इसको काटेंगे, पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस पंजे होता है एक सौ पच्चीस। बारह से इसको काटेंगे, बारह पंजे साठ, तो पाँच से पाँच के गुणा जब हम करेंगे तो ऊपर आ जाएगा पच्चीस, नीचे आएगा तीन। तो इसको पच्चीस रुपये में तीन संतरे बेचने होंगे, लेकिन हमसे पूछा है सौ रुपये में कितने, तो इसके हम चार से मल्टीप्लाई कर देंगे और इसकी भी हम चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ऊपर तो आ जाएगा ये पच्चीस चौका सौ और नीचे आ जाएगा चार तिया बारह। तो सौ रुपये में क्या करना होगा, उसको बारह संतरे बेचने होंगे, यानी कि सौ रुपये ऊपर तो पैसे है और नीचे मात्रा है। अगर वो सौ रुपये में बारह संतरे बेचेगा तो उसको पच्चीस परसेंट का लाभ होगा, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। सारे क्वेश्चन सेम ही टाइप के यानी कि सेम ही क्वेश्चन है, बस आपको जैसे जैसे मैंने कहा वैसे वैसे वैल्यू को एक दफ़े बिठा लेना है, उसके बाद काटा कुटी करके आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए अस्सी पेन दिए गए, यानी कि ये मात्रा दी गई और ये पैसे दिए गए। अस्सी पेन एक सौ चालीस रुपये में बेचने पर एक विक्रेता को तीस परसेंट की हानि होती है। यदि उसने उसे तीस परसेंट का लाभ लेने के लिए एक सौ चार रुपये में कितने पेन बेचने होंगे? सेम ही क्वेश्चन है। देखिए मात्रा जो पैसे दिए गए होते हैं उसको हम ऊपर लिखते हैं। एक सौ चालीस रुपये में क्या कर रहा है वो अस्सी पेन बेचता है और इस प्रकार उसे तीस परसेंट की हानि होती है। इसका मतलब सत्तर की वैल्यू हमें दी गई है और एक सौ तीस यानी कि एक सौ तीस की हमसे पूछी है, यानी कि हमसे एक सौ चार रुपये में कितने पेन बेचने होंगे ये पूछा है, यानी कि तीस परसेंट का प्रॉफिट हमें लेना पड़ेगा। तो ऊपर प्रॉफिट लिख देंगे, बस इसको हम सॉल्व कर लेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। तो देखिए यहाँ एक जीरो से ये जीरो कैंसिल, ये एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल, सात से इसको काटेंगे हम दो बार और दो से हम इसको काटेंगे चार बार, तो ऊपर तो बचा तेरह।
और नीचे बचा चार। तो यहाँ से हम इसकी जब गुणा करेंगे तेरह की आठ में तो तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अट्ठे एक सौ चार होता है, तो तेरह अट्ठे एक सौ चार हो जाएगा, यानी कि तेरह गुणा आठ एक सौ चार। तो हमें ऊपर नीचे जब हमने ऊपर आठ की गुणा करी है तो हम नीचे भी आठ की गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस। तो जब हम तीस परसेंट का प्रॉफिट लेंगे, यानी कि उसको तीस परसेंट का प्रॉफिट कमाने के लिए एक सौ चार रुपये में बत्तीस पेन बेचने होंगे। ये हो जाएगा ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर कि एक सौ चार रुपये में वो बत्तीस पेन बेचेगा, जिससे उसे तीस परसेंट का प्रॉफिट हो। क्वेश्चन नंबर चार है कि एक वस्तु को इक्कीस हज़ार रुपये में बेचकर एक व्यक्ति को पाँच परसेंट का लाभ होता है और पंद्रह परसेंट का लाभ पाने के लिए वह उसको कितने रुपए में बेचेगा, ये इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है। तो देखिए हम इस क्वेश्चन को इसी प्रकार से सॉल्व कर लेंगे जैसे हम पिछले क्वेश्चन को सॉल्व करते आ रहे हैं। एक वस्तु को जब वो इक्कीस हज़ार रुपये में बेचता है तो उसको पाँच परसेंट का लाभ होता है। इक्कीस हज़ार की वैल्यू क्या, यानी कि ये इक्कीस हज़ार जो है ये एक सौ पाँच की वैल्यू है, क्योंकि इसमें पाँच परसेंट का प्रॉफिट भी जुड़ा हुआ है। और हमसे पूछा गया है कि एक सौ पंद्रह यानी कि पंद्रह परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए वह उसको कितने में बेचेगा, तो एक सौ पंद्रह की वैल्यू हमसे पूछी गई है। जब हम इक्कीस से इसको काटेंगे तो ये जाएगा पाँच बार, और पाँच से हम इसको काट देंगे तो यहाँ से ये चला जाएगा तेईस बार, यानी कि पाँच दूना दस, पाँच या पंद्रह, और तीन जीरो हम यहाँ ऐसे के ऐसे ही लगा देंगे। तो उसको तेईस हज़ार रुपये में वो बेचना होगा, जिससे कि उसको पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हो। अगर वो हमसे पूछता कि उसकी जो कॉस्ट प्राइस है यानी कि जो क्रय मूल्य है वो कितना है, तो यहाँ हम सौ सौ से इसकी मल्टीप्लाई कर देते और आंसर हमारा आ जाता। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर पाँच दिया गया है कि एक व्यक्ति को एक वस्तु एक सौ अस्सी रुपये में बेचने पर, जब वो एक सौ अस्सी रुपये में वस्तु को बेचता है तो उसको टेन परसेंट की हानि होती है। तदनुसार यदि उसको दस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करना है तो उसे उस वस्तु को कितने रुपए में बेचना होगा। जब वो अस्सी एक सौ अस्सी रुपये में बेचता है वस्तु को तो उसको टेन परसेंट की हानि होती है, यानी कि नब्बे परसेंट की वैल्यू हमें अभी भी दी गई है। ये जो एक सौ अस्सी है वो नब्बे परसेंट की वैल्यू है। अब उसे टेन परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, तो अगर उसको, अगर हमसे पूछता कॉस्ट प्राइस कितनी है तो हम यहाँ सौ से गुणा करते हैं, लेकिन हमसे पूछा है कि उसको टेन परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो यहाँ पर लिख देंगे हम एक सौ दस, यानी कि नब्बे की वैल्यू हमें दी है और एक सौ दस की वैल्यू हमसे पूछी गई है, ये हम इसको कह सकते हैं। तो एक जीरो से हम एक जीरो काटेंगे, यहाँ आ जाएगा नौ दूना अट्ठारह, ग्यारह दूना बाईस, दो सौ बीस रुपये आ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यानी कि जब वो उस वस्तु को दो सौ बीस रुपये में बेचेगा तो उसे टेन परसेंट का प्रॉफिट होगा। क्वेश्चन नंबर छः है, एक वस्तु को एक सौ सत्तर रुपये में बेचने पर एक दुकानदार को पंद्रह परसेंट की हानि होती है। जब वो एक सौ सत्तर रुपये में एक वस्तु को बेचता है तो उसे पंद्रह परसेंट की हानि होती है, यानी कि पिचासी परसेंट की वैल्यू हमें ये दी गई है।
आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि बीस परसेंट का लाभ पाने के लिए उसे उस वस्तु को कितने रुपए में बेचना होगा। देखिए ये भी साधारण क्वेश्चन ही है, इनमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस सिंगल लाइन में ही आंसर हम निकाल लेंगे। तो हमसे यहाँ एक सौ बीस की वैल्यू पूछी है, इनको हम जब काटेंगे तो ये हो जाएगा सत्रह पंजे पिचासी और ये हो जाएगा पाँच दूना दस, बारह दूना होता है चौबीस, दो सौ चालीस। ऑप्शन बी आ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जब वो दो सौ चालीस रुपये में उस वस्तु को बेचेगा तो उसे बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। अगर वो हमसे कॉस्ट प्राइस पूछता तो यहाँ हम सौ से मल्टीप्लाई कर देते, जहाँ एक सौ बीस से हमने मल्टीप्लाई की है। क्वेश्चन नंबर सात है, एक जब यानी कि बीस वस्तु को एक सौ साठ रुपये में बेचने पर, जब वो बीस वस्तु एक सौ साठ रुपये में बेचता है तो उस व्यक्ति को बीस परसेंट की हानि होती है। तदनुसार बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए उस व्यक्ति को दो सौ चालीस रुपये में कितनी वस्तुओं को बेचना होगा। बहुत ही सिंपल प्रश्न है और इस तरह के क्वेश्चन हमने काफ़ी सारे पीछे के वीडियो पीछे कर भी लिए हैं। तो देखिए हम इसमें क्या लिखते थे, जो भी प्राइस दिया हो उसको हम ऊपर लिखते हैं और जो मात्रा दी हो उसे हम नीचे लिखते हैं। तो यहाँ एक सौ साठ रुपये दिए गए हैं और बीस बीस मात्रा दी गई, यानी कि एक सौ साठ रुपये में वो बीस वस्तु बेचता है, जिससे कि उसको बीस परसेंट की हानि होती है, यानी कि अस्सी परसेंट की वैल्यू हमें दी गई है और हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट निकालना है, तो हम एक सौ बीस प्रॉफिट निकाल लेंगे और आगे जो क्वेश्चन में कहा गया उसको हम सॉल्व कर लेंगे, यानी कि दो सौ चालीस रुपये में कितनी वस्तु को बेचेंगे हम यहाँ से हम निकाल लेंगे। जो जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, आठ दूना होता है सोलह, ये बीस से यहाँ पर ये बीस कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर तो बचा बारह और नीचे बचा एक। तो जब यहाँ यानी कि बारह रुपये में हमें एक वस्तु को बेचना होगा जिससे हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट हो। तो बारह रुपये में जब हम एक बेचेंगे तो दो सौ चालीस की वैल्यू हम निकाल लेंगे। तो यहाँ जब हम बीस से गुणा करेंगे तो यहाँ पे भी हमें बीस से ही गुणा करनी होगी। तो बीस से जब हम बारह की गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा बारह दूना चौबीस, दो सौ चालीस, नीचे हो जाएगा बीस कम बीस। तो दो सौ चालीस रुपये में हमें बीस वस्तु को बेचना पड़ेगा जिससे हमें बीस परसेंट का लाभ होगा। तो ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। एक की वैल्यू निकाल कर आपसे किसी की भी वैल्यू पूछे आप तो डायरेक्ट उसको गुणा करके निकाल लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, एक व्यक्ति एक रुपये में छत्तीस संतरे बेचता है। जब वो एक रुपये में छत्तीस संतरे बेचता है तो उसे चार परसेंट की हानि होती है। वह आठ परसेंट का लाभ कमाने के लिए एक रुपये में कितने संतरे बेचेगा? अब तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे और आप इसको बिना किसी रोक टोक के आसानी से बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए एक रुपये में यानी पैसे हम ऊपर लिखते हैं और मात्रा नीचे लिखते हैं। एक रुपये में छत्तीस संतरे बेचने पर उसको चार परसेंट की हानि होती है, यानी कि छियानवे परसेंट की वैल्यू हमें दी है और हमें एक सौ आठ की वैल्यू पूछी गई, यानी कि आठ परसेंट का हमें प्रॉफिट निकालना है। तो आगे जब हम इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा बारह नंबर एक सौ आठ और बारह अट्ठे होता है छियानवे, नौ से छत्तीस को काटेंगे हम नौ चौक छत्तीस होता है।
ऊपर तो आ जाएगा एक, नीचे आ जाएगा आठ सौ बत्तीस। तो एक रुपये में हमें बत्तीस वस्तु को बेचना पड़ेगा जिससे हमें आठ परसेंट का प्रॉफिट हो। जब एक रुपये में छत्तीस बेच रहे थे तो, तो चार परसेंट की हानि हो रही थी। अब एक रुपये में हम बत्तीस बेच रहे हैं तो हमें आठ परसेंट का प्रॉफिट होगा। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, एक दुकानदार ने एक साइकिल दस परसेंट की हानि पर बेची, वह साइकिल को कितने रुपए में बेचता कि उसे उन्नीस परसेंट की हानि होती। मतलब पहले ही हानि हो रही है और फिर से हानि हो रही है। यदि दस परसेंट हानि का जो विक्रय मूल्य है वो बारह सौ रुपये है, जब दस पर बारह सौ रुपये में जब दस परसेंट की हानि होती है तो उसका विक्रय मूल्य बारह सौ है, इसका मतलब नब्बे की वैल्यू हमें दी है, सौ की वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये तीन से काटेंगे हम इसको, तीन तिया नौ हो जाएगा, यहाँ पर तीस बचा और तीन तीन तिया नौ, ये तीन चौक बारह हो जाएगा चालीस, और ये दो जीरो तो यहाँ आ जाएगा चार हज़ार बट्टे तीन, ये आ जाएगा इसका कॉस्ट प्राइस। आगे हमसे पूछा गया है कि उन्नीस परसेंट की हानि होने होने के लिए उसको उस वस्तु को कितने रुपए में बेचना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ लिख देंगे हम, ये आ जाएगा इसका कॉस्ट प्राइस। यहाँ से हम उन्नीस परसेंट की हानि यानी कि यहाँ से हम निकाल लेंगे इक्यासी की वैल्यू, क्योंकि देखिए जब हम सौ में से उन्नीस को माइनस करेंगे उन्नीस परसेंट को, तो हमें इक्यासी परसेंट प्राप्त होगा। यहाँ से इक्यासी आ जाएगा, हमसे इक्यासी परसेंट की वैल्यू पूछी गई है। तो तीन से जब हम इसको काटेंगे ये आ जाएगा जीरो से जीरो कैंसिल, और यहाँ आ जाएगा ये तीन तीन तिया नौ, तीन चौक बारह चालीस, चार हज़ार, ठीक है, यानी यहाँ से हम इसको काट देंगे और यहाँ पर आ जाएगा ये बटे में सौ, तो दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा सत्ताईस, एक जी एक जीरो गुणा में चार कर देंगे हम यहाँ, दो सौ सत्तर गुणा में चार, तो यहाँ जीरो बचा, और ये आ जाएगा चार सत्ते अट्ठाईस का आठ हासिल एक, चार दूना आठ एक, नौ का नौ, नौ सौ अस्सी। क्या इस क्वेश्चन में हमने कहीं गलती करी है? तो चलिए हम इस क्वेश्चन को एक बार फिर से सॉल्व कर लेते हैं। एक दुकानदार एक साइकिल को टेन परसेंट हानि पर बेचता है। जब टेन परसेंट हानि पर उसने बेची तो उसका विक्रय मूल्य कितना आया निकल के बारह सौ, तो नब्बे की वैल्यू हमें दी है बारह सौ। आगे क्वेश्चन में पूछा गया है कि उन्नीस परसेंट की हानि होती, अगर उसको उन्नीस परसेंट की हानि होती तो उसको वह कितने रुपए में बेचता। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इक्यासी की वैल्यू निकाल लेंगे। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये नौ नम इक्यासी और बारह नंबर होता है एक सौ आठ। तो वैसे ही फालतू में हमने उस क्वेश्चन को इतना लंबा बना दिया था, जबकि हम शॉर्ट तरीके से इसको कर सकते हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वो एक हज़ार अस्सी में उसको बेचेगा जिससे उसे उन्नीस परसेंट की हानि होगी। तो चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। कोई कोई क्वेश्चन में क्या होता है, मिस्टेक हो जाती है। तो चलिए हम अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, एक घोड़ा दो हज़ार, एक घोड़ा बीस हज़ार रुपये में बेचने पर पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। यदि उसे चालीस परसेंट के लाभ पर बेचा जाए तो उसका विक्रय मूल्य कितना होगा।
जब उसको हम बीस हज़ार रुपये में बेच रहे हैं, यानी कि बीस हज़ार रुपये में जब घोड़ा बिक रहा है तो उस पर पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, यानी एक सौ पच्चीस परसेंट की वैल्यू हमें दी गई है। लेकिन हमसे एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू पूछी है, क्योंकि हमें क्या कहा गया है कि क्वेश्चन में चालीस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे कितने रुपए में बेचा जाता है, यही इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो हम इसको काट लेंगे यहाँ से, इसको हम क्या लिख सकते हैं, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, ये दो जीरो काटेंगे हम यहाँ पर, पच्चीस चौका सौ हो जाएगा। यहाँ बचा ये दो सौ, तो पाँच से हम इसको काटेंगे, ये हो जाएगा पाँच चौक बीस यानी चालीस, ये हो जाएगा चार चौक सोलह, सोलह एक जीरो गुणा में आ जाएगा ये एक सौ चालीस, तो दो जीरो तो ऐसे के ऐसे आ जाएगा यहाँ, सोलह चौका चौंसठ का चार हासिल छः, सोलह एकम सोलह और छः बाईस का बाईस, तो बाईस हज़ार चार सौ आ जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जब उसे एक सौ जब उसे चालीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना होगा तो उसका विक्रय मूल्य बाईस हज़ार चार सौ रुपये हो जाएगा। ये इस क्वेश्चन ये, ये इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है। एक घोड़ा बीस हज़ार रुपये में पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचा गया, यदि उसे चालीस परसेंट के लाभ पर बेचा जाता, सेम ही क्वेश्चन है ये तो, ये दोबारा क्वेश्चन ले लिया, इस क्वेश्चन को हमने पहले ही यहाँ पर सॉल्व कर लिया है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नया चैनल है इसे चैनल को भी प्लीज़ सपोर्ट करें और सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।